कैसे सभी लोग आई होप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज हम लोग फिर से तीन केक बनाएँगे, जो कि दो केक जो कि हाफ़ के जी के होंगे और एक होगा वन पॉइंट फाइव के जी का। तो सबसे पहले केक की जो कि आइसिंग की है और यहाँ पे मैंने पिंक कलर को डस्ट किया है, लिक्विड कलर है। तो लिक्विड कलर करने के बाद कंघी से इस तरीके से डिज़ाइन, केक पे क्रीम बहुत ही कम यूज़ करनी थी, इसलिए हम लोगों ने आर्टिफिशियल चीज़ों का यूज़ किया है। पिंक एंड वाइट कॉम्बिनेशन में केक को बनाना था, तो इस तरीके से हम लोगों ने पिंक और वाइट कॉम्बिनेशन से दिया है। केक हो गया फिनिश। तो इतना इजी केक था, केक के ऊपर कुछ भी नहीं करना था, सिर्फ आइसिंग करना ही टफ था। उसके बाद देख सकते हो आप लोग केक कितना सिंपली तरीके से रेडी हो गया है। और दूसरा जो केक था वो था यूनिकॉर्न का, और यूनिकॉर्न के लिए मैंने यहाँ पे अभी गर्मी का टाइम है तो क्रीम हम लोग अलग से इसमें ऐड करेंगे तो क्रीम फट जाएगी और केक बहुत ही ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो देख सकते हो कि मैंने इस तरीके से कुछ शेड किया, फिर उसके बाद न्यूरल ग्लेज का यूज़ करके उसके ऊपर एक लेयर चढ़ा दी जिससे क्रीम फट ही गई आखिरकार। लेकिन फिर उसके बाद फिर टॉपर्स वगैरह लगाने के बाद केक थोड़ा सा ठीक ठाक लग रहा था। और अभी गर्मी के टाइम में क्रीम थोड़ा सा फट जाती है, इसलिए थोड़ा दिक्कत हो रही है। और अभी फटाफट से हम लोग जो भी चीज़ें आर्टिफिशियल थी वो सब यूज़ कर दी केक के ऊपर लगाने के लिए, और केक सामने से बहुत अच्छा लग रहा था। जो कि दूसरा केक और तीसरा केक जो था, तो पहले और दूसरे का जो प्राइस था वो था three hundred fifty rupees, same दोनों प्राइस था। लेकिन इस केक का जो प्राइस है वो है वन थाउजेंड रुपीज़। एंड ये केक की फ़ोटो आई थी, कस्टमर ने दी थी कि इस टाइप का मुझे केक चाहिए। इससे पहले मैं ये केक लगभग छः सात महीने हो चुके हैं मैं बना चुका हूँ। तो ये दोबारा ये केक को ऑर्डर आया था, उससे रिलेटेड केक चाहिए था। तो ऊपर की साइड यहाँ पे बॉल्स मैंने लगा दिए हैं, उसमें बॉल्स नहीं लगे थे, वो प्लेन केक था। लेकिन इसमें मैंने कुछ गोल्डन बॉल्स का यूज़ कर दिया, ऊपर कुछ स्टार का यूज़ कर दिया और साइड में कुछ बटरफ्लाइज लगा के केक को कर दिया कंप्लीट। तो पहले का जो केक था वो भी सेम था, बस उस पर गोल्डन बॉल्स नहीं लगी थी। तो आई होप आज का डिज़ाइन आप सभी को पसंद आया होगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सबको take care and God bless you. Video को लाइक कर देना, चैनल पर सब्सक्राइब कर देना।